Hello guys, welcome to our YouTube channel study with Aim. आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ हिस्ट्री के टॉप 50 क्वेश्चंस जो आपके आगामी एग्ज़ाम, चाहे वो सेंट्रल लेवल के हों या फिर स्टेट लेवल के, सभी आगामी एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा आप सभी लोगों से कि जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 5.5 के यहाँ पे सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट अपडेट्स, पीडीएफ्स यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध मयूर सिंहासन मुगलों के किस भवन में रखा गया? मयूर सिंहासन रखा गया है दिल्ली के लाल किले का दीवान ए आम भवन में। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मुगलों की किस मस्जिद को मोती मस्जिद भी कहा जाता है? मोती मस्जिद कहा जाता है आगरा की मोती मस्जिद को। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, बाबर के बारे में कौन से कथन सत्य हैं? पहला कथन है, वह केंद्रीय एशिया में फरगना के शासक शेख मिर्जा का पुत्र था। दूसरा है, वह अपने पिता की ओर से चंगेज़ खां और माता की ओर से तैमूर का वंशज था। तीसरा है, उसने प्रसिद्ध सूफी कृति मनसबी का फारसी से तुर्की भाषा में अनुवाद किया। और चौथा है, 1530 ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई। सारे ही कथन सत्य हैं, तो ऑप्शन ए उपयुक्त सभी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था? मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम था पण। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्न को मिलाइए। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ मिलाना है। देखिए, एक तरफ आपके शासक दिए हैं, दूसरी तरफ मकबरा दिया गया है। कौन सा शासक का मकबरा किस जगह पर स्थित है ये आपको बताना है। देखिए, बाबर का जो मकबरा है ये है आपका काबुल में, हुमायूं का है दिल्ली में, अकबर का मकबरा है सिकंदरा में और जहांगीर का मकबरा है आपका लाहौर में। तो आपके ये सारे ही ऑप्शन राइट हैं। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है, किस युद्ध के पश्चात एक भिस्ती की सहायता से हुमायूं ने गंगा पार की और अपनी जान बचाई? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका चौसा, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला है, निम्न में से कौन से मुगल शासक एक अर्ध राजपूत यानी राजपूत माँ से जन्मा थे? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका जहांगीर एवं शाहजहां, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, किसके शासनकाल में पेशवा पद न केवल शक्तिशाली हो गया अपितु वंशानुगत भी हो गया? तो ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर है साहू, ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, निम्न में से कौन प्रथम मराठा शासक हैं जिसे मुगलों से मान्यता मिली थी? वो मराठा शासक था साहू, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नूरजहां का बचपन का नाम क्या था? नूरजहां के बचपन का नाम था मेहरू निस्सा, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, चंदावर के युद्ध में कौन सा भारतीय शासक पराजित हुआ था? चंदावर के युद्ध में पराजित जो भारतीय शासक था ये था आपका जय चंद्र, ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए। एक तरफ आपके दिए हैं, देखिए सूची फर्स्ट दिया है, सूची सेकंड दिया है, इसको मिलाना है। पेशवा, पेशवा का राइट आंसर है आपका पूना, भोसले का राइट आंसर है नागपुर, होलकर का राइट आंसर है आपका इंदौर, गायकवाड़ का राइट आंसर हो जाएगा आपका बड़ौदा और सिंधिया का राइट आंसर है आपका ग्वालियर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, रैयतवाड़ी भूमि बंदोबस्त का प्रवर्तक कौन था? रैयतवाड़ी भूमि बंदोबस्त का प्रवर्तक था Thomas, Thomas Munro, option A यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, स्थानीय स्वशासन का पिता किस वाइसराय को कहा जाता है? स्थानीय स्वशासन का पिता कहा जाता है रिपन को, ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला है, मोन्टे मोन्टेग्यू चैम्सफोर्ड अधिनियम। मोन्टेग्यू चैम्सफोर्ड अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? मोन्टेग्यू चैम्सफोर्ड अधिनियम जो है ये पारित किया गया आपका 1919 ईस्वी में। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व प्रणाली किस अधिनियम के द्वारा लागू की गई? सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व प्रणाली लागू की गई 1919 ईस्वी के अधिनियम के द्वारा। अगला है वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किस वायसराय द्वारा लागू किया गया था? वर्नाकुलर प्रेस एक्ट जो है ये लागू किया गया था वायसराय लिटन के द्वारा। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। देखिए गाइस, क्वेश्चन पसंद आ रहे तो वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें। हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे YouTube channel study with Aim को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। अगला देखिए, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किस वायसराय के द्वारा समाप्त किया गया था? वर्नाकुलर प्रेस एक्ट समाप्त किया गया था रिपन के द्वारा। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, स्वराज दल का वह नेता कौन था जिसने सर्वप्रथम सरकारी पद स्वीकार करके स्वराज दल के को पतन के मार्ग पर अग्रसर कर दिया? ये नेता था आपका S B Tambe, S B Tambe था। अगला क्वेश्चन है, सुभाष चंद्र बोस किस अधिवेशन में कांग्रेस के अध्यक्ष बने? ये अधिवेशन था आपका हरिपुरा अधिवेशन, जिसमें आपके सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष बने थे। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, कांग्रेस ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया? कांग्रेस ने प्रथम गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्रिप्स मिशन भारत कब आया? क्रिप्स मिशन भारत आया आपके 1942 ईस्वी को। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना कब की गई? ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की गई आपके अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, बंगाल में क्रांतिकारी नेता द्वारा किस संस्था की स्थापना की गई? बंगाल में क्रांतिकारी नेता द्वारा अनुशीलन संस्था की स्थापना की गई। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, विदेशों में क्रांतिकारी कार्य करने वाले प्रमुख नेता थे। विदेशों में क्रांतिकारी कार्य करने वाले प्रमुख नेता थे आपके श्यामजी कृष्ण वर्मा, लाला हरदयाल, भाई परमानंद सभी थे। तो उपयुक्त सभी ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, पूना समझौते की प्रमुख व्यवस्था थी। पूना समझौता की प्रमुख व्यवस्था थी। पहला है सामान्य निर्वाचन क्षेत्रों में से दलित वर्गों के लिए कुछ निश्चित संख्या में स्थान सुरक्षित रखे गए। दूसरा है केंद्रीय व्यवस्थापिका में भी सामान्य स्थानों के लगभग 20 प्रतिशत स्थान दलित वर्गों के लिए सुरक्षित रखे गए। और तीसरा है दलित वर्गों को उनकी शैक्षणिक योग्यता के आधार पर स्थानीय संस्थाओं व सार्वजनिक सेवाओं में उचित प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया। और चौथा है उपयुक्त सभी प्रावधान। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है उपयुक्त सभी प्रावधान। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत है? गलत जोड़ा है आपका ऑप्शन डी ए ओ ह्यूम, वेदों की ओर लौटो। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। वेदों की ओर लौटो जो था आपका, ये दयानंद सरस्वती का नारा था। बाकी गांधी जी का नारा करो या मरो था। बाल गंगाधर तिलक का था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। सुभाष चंद्र बोस का था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। और आपका वेदों की ओर लौटो हो गया दयानंद सरस्वती। तो आप ये करेक्ट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसके द्वारा की गई? रामकृष्ण मिशन की स्थापना की गई आपके स्वामी विवेकानंद के द्वारा। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, लीग ने पाकिस्तान की प्राप्ति के लिए सीधी कार्यवाही करने का निश्चय कब किया? लीग ने पाकिस्तान की प्राप्ति के लिए सीधी कार्यवाही करने का निश्चय लिया आपके 16 अगस्त 1946 को। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय स्वतंत्रता की प्राप्ति में सहायक तत्व था। भारतीय स्वतंत्रता की प्राप्ति में सहायक तत्व था आपका भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की शक्ति, युद्ध के बाद इंग्लैंड की कमजोर स्थिति, ब्रिटेन में मजदूर दलीय सरकार। तो सभी उपयुक्त सभी तत्व आपके राइट हैं यहाँ पे। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय राष्ट्रवाद के पिता कहलाते हैं। भारतीय राष्ट्रवाद के पिता कहलाते हैं आपके राजा राम मोहन राय। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, उन्नीसवीं शताब्दी में भारतीयों की उन्नति के लिए जितने भी मुख्य आंदोलन हुए उन सबकी नींव डालने वाले थे। उन्नीसवीं शताब्दी में भारतीयों की उन्नति के लिए जितने भी मुख्य आंदोलन हुए उनकी नींव डालने वाले थे राजा राम मोहन राय। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, यंग बंगाल आंदोलन के प्रवर्तक थे। यंग बंगाल आंदोलन के प्रवर्तक थे आपके Louis William Derozio. Option B आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रार्थना समाज की स्थापना का श्रेय है। प्रार्थना समाज की स्थापना का श्रेय है केशव चंद्र सेन को। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सत्यार्थ प्रकाश ग्रंथ किस किससे संबंधित है? सत्यार्थ प्रकाश ग्रंथ संबंधित है आपके आर्य समाज से। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्वदेशी चाहे वह कितनी ही त्रुटियों से पूर्ण हो, अच्छे से अच्छे से अच्छे विदेशी राज्य में कहीं अधिक अच्छा है। कथन किसका है? ये कथन है आपके स्वामी दयानंद सरस्वती का। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अशोक के कलिंग युद्ध के विषय में किस अभिलेख से जानकारी मिलती है? अशोक के कलिंग युद्ध के युद्ध के विषय में तेरहवें शिलालेख तेरहवें शिलालेख की जो है जानकारी मिलती है। अगला देखिए, अशोक के अभिलेख किस भाषा में हैं? अशोक के अभिलेख हैं आपके ब्राह्मी भाषा में। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अशोक के किस अभिलेख पर मयूर की आकृति है? तो ये आपका अभिलेख हो जाएगा नंदनगढ़ अभिलेख। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, पश्चिम क्षत्रपों पश्चिम क्षत्रपों का प्रमुख शासक कौन था? पश्चिम क्षत्रपों का प्रमुख शासक था आपका रुद्रदामन। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, भारत का राजा किस यूनानी शासक को कहा गया है? देखिए, भारत का राजा डेमेट्रियस यूनानी शासक को कहा गया है। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, दुभाषीय सिक्कों को भारत में प्रचलित करने वाला पहला यूनानी शासक था। दुभाषीय सिक्कों को भारत में प्रचलित करने वाला पहला शासक था आपका डेमेट्रियस। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, मिनेंडर की राजधानी थी। मिनेंडर की राजधानी थी आपके सांकल में। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, मिनेंडर की किस ग्रंथ में अत्यधिक प्रशंसा की गई? मिनेंडर की किस ग्रंथ में अत्यधिक प्रशंसा की गई? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका मिलिंद पन्हो। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, द्रख्म कहते हैं, द्रख्म कहते हैं सिक्कों को। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, शकों को एक अन्य नाम से भी जाना जाता है, यह नाम है। शकों को एक अन्य नाम से जाना जाता है सीथियन नाम से। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, चतुर्थ बौद्ध संगति किसकी अध्यक्षता में हुई थी? चतुर्थ बौद्ध संगति हुई थी वसुमित्र की अध्यक्षता में। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, मिनेंडर किस धर्म का अनुयायी था? मिनेंडर था आपके बौद्ध धर्म का अनुयायी। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। लास्ट क्वेश्चन देखिए आज की वीडियो का। और भी क्वेश्चन है गाइस, इसके अदर क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो आज की वीडियो में टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस लेके आई थी मैं आप सभी के लिए। तो फिफ्टी क्वेश्चन देख लेते हैं। कनिष्क के शासनकाल में कला की एक नई शैली का जन्म हुआ, उसको कहते हैं, इस कला को कहते हैं आपके गांधार कला। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। ओके गाइज, आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड हमारे YouTube channel study with Aim को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें और टॉप फिफ्टी में से आपके आउट ऑफ कितने क्वेश्चन करेक्ट रहे ये आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। इसके अलावा नेक्स्ट वीडियो के लिए आप तैयार हैं वो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे। मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।